हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि बहुत ही अच्छे से होंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, ये है कनेर का दो पौधा और आज इन दोनों पौधों को हम गमले में लगाएँगे, क्योंकि फ्रेंड्स नर्सरी से लाए लगभग एक साल हो गए और मैं अभी तक इन दोनों पौधों को नहीं लगाई थी। और जब मैं नर्सरी से इसे लेकर आई थी फ्रेंड्स, तो हिबिस्कस के गमले में, यानी कि जिसमें हिबिस्कस का पौधा लगा हुआ है, बड़े से कंटेनर में लगा हुआ है, तो फ्रेंड्स उसी में इन दोनों पौधों को मैं रख दी और उसी में जो है ये अपना भोजन लेते रहें और अच्छी तरह से इनकी ग्रोथ हो रही थी। लेकिन फ्रेंड्स विंटर सीजन में तो इनकी ग्रोथ रुक जाती है। और मैं आपको बता दूँ कि अब तो समर सीजन शुरू हुआ है और अगले महीने में मैं सभी पौधों की प्रूनिंग कर रही थी, तो मैं इनकी भी प्रूनिंग की, क्योंकि फ्रेंड्स जब मैं नर्सरी से लेकर आई थी ना, तभी काफ़ी बड़े थे, मुझसे भी कहीं ज़्यादा बड़े थे, इसलिए इनकी प्रूनिंग करना बहुत ही ज़रूरी था। ये देखिए जो यहाँ से मैंने कट करके हटा दी थी और ये देखिए ढेरों ब्रांचेस इनकी निकल रही हैं। तो फ्रेंड्स मैं इसे ज़्यादा बड़ा नहीं रखना चाहती हूँ, छोटा ही पौधा बनाकर रखना चाहती हूँ, घना रहेगा और ढेर सारे फूल भी देंगे। तो फ्रेंड्स हम इसे गमले में भी लगा सकते हैं और ज़मीन में भी लगा सकते हैं, क्योंकि मेरे गांव में जो है पीले कलर का कनेर है ज़मीन में लगा हुआ है फ्रेंड्स, और काफ़ी बड़ा हो गया है और घना भी है, ढेर सारा जो है फूल देता है। तो फ्रेंड्स जब मैं नर्सरी से लेकर आई थी ना, तो इनमें जो है एक में सफ़ेद कलर के फूल और एक में जो गुलाबी कलर के फूल खिले थे। तो फ्रेंड्स पीला कलर का जो कनेर है मेरे यहाँ लगा हुआ है और ये सफ़ेद गुलाबी नहीं था, इसलिए मैं नर्सरी से इसे लेकर आई थी। तो फ्रेंड्स अब हम इनकी मिट्टी की बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर हम गमले में कोई पौधा लगाने जा रहे हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा मिट्टी हमारी फोरस होनी चाहिए, ताकि जो है हमारा पौधा अच्छी तरह से ग्रोथ कर सके, ढेर सारा फल फूल दे सके। क्योंकि फ्रेंड्स अगर हम यही पौधा ज़मीन में लगाते हैं तो उतनी प्रॉब्लम नहीं होती है, और गमले में लगाते हैं तो इन्हें अच्छी तरह से भोजन पानी देना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो फ्रेंड्स मैंने इसमें जो है एक हिस्सा अपने गार्डन की ही मिट्टी ली है और एक हिस्सा मैंने सेंट का इस्तेमाल किया है और एक हिस्सा मैंने गोबर की सड़ी हुई पुरानी खाद मिलाई है। तो फ्रेंड्स मैंने थोड़ा सा इनमें जो है धान की भूसी का भी इस्तेमाल किया है, क्योंकि फ्रेंड्स मैं मैंने ये सोचा कि इनमें ज़्यादा से ज़्यादा नमी रहेगी तो बढ़िया है, बार बार पानी देने की ज़रूरत नहीं होगी। तो फ्रेंड्स मैं इन्हें जो है ज़्यादा बड़े पॉट में नहीं लगा रही हूँ, बस आठ इंच के पॉट में लगा रही हूँ। और ये देखिए प्लास्टिक का जो प्लास्टिक की जो बाल्टी है देखिए, इसमें भी मैं कनेर का पौधा लगाऊंगी। तो इसमें होल भी बना हुआ है, तो होल को हमने ढक दिया है। और आपको बता दूं कि इसे बड़े से बड़े कंटेनर में भी लगा सकते हैं। और मैंने पीले कलर का जो कनेर है ना, बड़े से प्लास्टिक की बाल्टी में लगा रखा है, ताकि जो है वो काफ़ी बड़े हों। लेकिन अब की बार मैंने सोचा कि इन दोनों पौधों को ज़्यादा बड़ा मैं नहीं रखूँगी, छोटा ही रखूँगी, और इसलिए मैं छोटे से पॉट में इन्हें लगा रही हूँ। और मेरा मन किया तो अगले सीज़न में जो है बड़े से पॉट में इन्हें लगा सकती हूँ, वो तो अपने ऊपर निर्भर है। तो फ्रेंड्स अब जो है मैं इनमें थोड़ा-थोड़ा मिट्टी भर लेती हूँ।
ये देखिए तो फ्रेंड्स मेरे यहाँ गाँव में भी लगा हुआ है ना तो ज़मीन में लगा है, बहुत ही अच्छी तरह से जो है फ्लावरिंग कर रहा है। और आपको बता दूँ कि बहुत ही बड़ा है और कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन फ्रेंड्स जब गमले में लगाते हैं तो थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत पड़ जाती है। ये देखिए जो है काई भी लग गई है तो थोड़ा सा हम इसे ऊपर से हटा देते हैं। देखिए तो इस तरह से थोड़ी थोड़ी मिट्टी हटा देंगे ताकि इनकी जो जड़ है ना नई मिट्टी में अच्छी तरह से कवर कर सके। ये देखिए तो अब जो है इनके किनारे किनारे मैं मिट्टी भर दूंगी। तो फ्रेंड्स कनेर का पौधा लगाना बहुत ही आसान है। जिस तरह से हम गुड़हल का पौधा लगाते हैं ना, सेम उसी तरह से इन्हें भी हम लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। ये बीज से भी ग्रो हो जाते हैं और कटिंग से भी बहुत ही आराम से तैयार हो जाते हैं। ये देखिए तो फ्रेंड्स अब इनका सीज़न आ गया है, इसलिए जो है मैं इसे लगा रही हूँ ताकि जो है इनके भी फूल मैं देख सकूँ और आप लोग भी देखिए। ये देखिए तो अब जो है मैं इसमें भी लगाने जा रही हूँ। ये देखिए इनकी जड़ है ना, तो बड़े ही मुश्किल से हमने जो है इनकी जड़ निकाली क्योंकि जिसमें हिबिस्कस का प्लांट लगा हुआ उसी में मैं इसे रखी थी ना, तो उनकी मिट्टी में जो है ये अच्छी तरह से इनकी जड़ चली गई थी। तो फ्रेंड्स इस तरह से जो है हम इन्हें थोड़ा सा इस तरह से ठोक देते हैं। तो फ्रेंड्स हम इन्हें बहुत ही आराम से निकालेंगे ताकि इनकी जड़ ख़राब ना हो। और ये देखिए जो है मिट्टी भी बहुत ही अच्छी है। तो फ्रेंड्स बिल्कुल आराम से हम इसे निकाल देंगे। निकालने के बाद जो है बाल्टी में लगाएंगे। ये देखिए थोड़ी सी मुश्किल हो रही है, लेकिन फिर भी कोई बात नहीं, बिल्कुल आराम से निकल गए।
तो एक बार बोल नहीं सकते सर कोचिंग कोचिंग मुझे नहीं करना है।
ये देखिए तो फ्रेंड्स कुछ नहीं करना है, बिल्कुल आराम से हम इसे बाल्टी में रख देंगे और बाल्टी में रखने के बाद जो है किनारे किनारे अच्छी तरह से मिट्टी भर देंगे ताकि ये आराम से लग जाए और इनमें जो है खूबसूरत फूल देखने को मिले।
उनके लिए वो एब्सेंट है तो कोई स्कूल वाला अगर रहेगा तो अगर बच्चे बिना बताए एब्सेंट रहेंगे तो पैसा कितना रहेगा ये?
तो फ्रेंड्स अच्छी तरह से हम मिट्टी इनमें भर देंगे ताकि इनमें जो है नीचे की जो जगह है ना मिट्टी से कवर हो सके।
तो तुम्हारा बोल तुम्हारा बहुत ज़्यादा हो गया था डेट ज़्यादा हो गया था ठीक है कर देना।
तो हाथ से भी थोड़ा थोड़ा दबा देंगे।
अच्छा पढ़ाता है? कि बस डेटवा देखे।
तो फ्रेंड्स इसे लगाना बहुत ही आसान है। अगर आपका भी मन कर रहा है ना कनेर लगाने का तो आप जो है नर्सरी से इसे लेकर आइए और गमले में, कंटेनर में कोई भी पॉट हो आप बिल्कुल आराम से इसे लगा सकते हैं। अगर ज़मीन हो तो ज़मीन में भी आप इन्हें लगा सकते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं मैंने भी जो है छोटी छोटी बाल्टी और गमले में लगा दी और <clears throat> जो पीले कलर का कनेर है ना फ्रेंड्स उसे मैंने बड़ी सी बाल्टी में लगा रखी, इससे भी कहीं ज़्यादा बड़ी बाल्टी है। ये देखिए जो है हमने इसे लगा दिया और ये थोड़ा सा निकाल देते हैं। देखिए तो फ्रेंड्स इस तरह से हमने लगाया। अब तो मेरे यहाँ जो है तीन कलर के फूल खिलेंगे इनके, सफ़ेद है, पीला है और गुलाबी, तीन कलर में फूल आएँगे कनेर के। और अब जो है हम इनमें अच्छी तरह से पानी दे देंगे। तो फ्रेंड्स देखिए हमने दोनों में पानी दे दिया और अब जो है हम धूप की बात करते हैं। तो फ्रेंड्स पानी देने के बाद जो है हम इन्हें ऐसी जगह रखेंगे जहाँ पे दो चार घंटे की इन्हें धूप मिले, फिर उसके बाद जो है इन्हें फुल सनलाइट में रखें, कोई दिक्कत नहीं है। तो फ्रेंड्स फिर मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।